दोस्तों, फाइनेंशियल लिटरेसी को हम आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करेंगे कि क्या आप हर महीने इन्वेस्टमेंट करते हैं, निवेश करते हैं? यदि करते हैं तो ये अच्छी बात है, और यदि नहीं करते हैं तो सबसे पहले आप ये देखिए कि कौन-कौन से एरियाज़ हैं जहां आप निवेश कर सकते हैं। आप शेयर्स खरीद सकते हैं, म्यूचुअल फंड खरीद सकते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसा डाल सकते हैं, गोल्ड बॉन्ड्स में पैसा लगा सकते हैं, गोल्ड ले सकते हैं, रियल एस्टेट में पैसा लगा सकते हैं। आप ये देखिए और उसके बाद आपको ये देखना ज़रूरी है कि आने वाले पाँच सालों में, तीन सालों में, एक वर्ष में लॉन्ग टर्म, मिड टर्म और शॉर्ट टर्म आपकी आवश्यकताएं क्या है। आपको मकान बनवाना है, आपको रिटायरमेंट की प्लानिंग करना है, आपको बच्चों की शादी करना है, बच्चों की एजुकेशन है, कितना उसमें खर्च होगा, उस हिसाब से आपको कितना पैसा लगेगा, अकॉर्डिंगली हर महीने की इन्वेस्टमेंट की आपको प्लानिंग करना ही चाहिए।